हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ short kurti की कटिंग और स्टिचिंग, और आप इसे जीन्स के साथ वियर कर सकते हैं। तो इसे बनाएंगे हम without sleeves की। और without sleeves की कुर्ती बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है जिससे कि हमारी कुर्ती एकदम परफेक्ट बने, तो वो सभी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाली हूँ मैं आपको। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए एंड तक। तो ये मीडियम साइज़ कुर्ती है, इसलिए मैंने सिर्फ 1.5 मीटर फैब्रिक लिया है। 1.5 मीटर में आराम से हमारी कुर्ती बन जाएगी। अगर आपका थोड़ा ज़्यादा साइज़ है तो आप करीब 2 मीटर कपड़ा ले। और ये मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। तो कपड़े को मैंने देखिए खोल लिया है पहले, तो इसको हम उल्टा करेंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे इसको, और एक बार हम और फोल्ड करेंगे। तो 4 फोल्ड में ही, क्योंकि हमारा कम साइज़ है तो हमारा एक अर्ज में ही ये दोनों पार्ट निकल जाएंगे इसमें। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से कपड़े को मैंने 4 फोल्ड में रख लिया है। अब इसमें स्टार्ट करेंगे अपनी मार्किंग। तो सबसे पहले हम लेंथ लेंगे। तो क्योंकि ये कुर्ती थोड़ी शॉर्ट ही अच्छी लगती है जीन्स के ऊपर, तो इसकी लेंथ मैं ले रही हूँ 30 इंच इसकी लेंथ है रेडी, और 1.5 इंच मैं नीचे से इसमें मार्जिन लूँगी फोल्डिंग के लिए, क्योंकि इसे हम पतला पतला फोल्ड करेंगे, तुरपाई वाला नहीं बनाएंगे इसे हम। तो सिर्फ मैं 1.5 इंच नीचे लूँगी मार्जिन। तो टोटल मैंने लिया है 31.5 इंच। तो लेंथ हमने ले ली है। अब इसके हम शोल्डर लेंगे और आर्म होल लेंगे। तो अगर आप गला पीछे का बिल्कुल बंद बना रहे हैं या फिर 1.5-2 इंच का बना रहे हैं तो आपको शोल्डर करीब 7 से 7.5 इंच लेने हैं। मगर मैं इसका जो पीछे का गला है और आएगा थोड़े करीब 5.5 इंच तक बनाऊंगी, तो इसलिए मैं इसके शोल्डर 6 इंच लूँगी। तो 6 इंच लिए मैंने शोल्डर। आर्म होल लेंगे हम 6.5 इंच। तो slevless kurti में आर्म होल आपको ज़्यादा नहीं लेने हैं। अगर आप पीछे अगर थोड़ा छोटा बना रहे हैं, अगर आप आर्म शोल्डर ले रहे हैं आप 7.5 इंच, तो फिर भी आपको जो आर्म होल है 7 इंच या 6.5 इंच तक ही लेने हैं आपको। अब इसके बाद देखिए इंच पर रखेंगे हम आर्म होल वाले पॉइंट पे, उसके बाद निशान लगाएंगे 15 इंच पे, ये हमारे हिप का पॉइंट होगा। फिर इसका हाफ करेंगे 7.5, ये हमारे वेस्ट का पॉइंट होगा। अगर आप ऊपर से नापोगे तो वेस्ट आपकी करीब 14 इंच पे आएगी और हिप आएगा करीब आपका 21 इंच पे। जो निशान लगाया हमने, निशानों को स्केल से हम कर लेंगे सीधा। तो देखिए तीनों निशानों को मैंने सीधा कर लिया है। तो मेरा कुछ कपड़ा प्रिंटेड है तो चौक ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है, मगर पूरा कोशिश करूँगी मैं आपको बताकर समझाने की। अब निशान लगाएंगे अपनी चेस्ट का। तो मेरे जो साइज़ में चेस्ट है वो है 34 इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच। तो 8.5 पे मैंने निशान लगा लिया। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जो मैं मार्किंग करूँगी तो ये मैं कुर्ती से नाप लेकर कर रही हूँ। अगर आप बॉडी से नाप लेते हैं तो आपको चेस्ट के अंदर भी आपको 1 इंच प्लस करना है, वेस्ट में आपको हाफ प्लस करना है और हिप में भी आपको 1 इंच प्लस करना है। मगर आप अगर कुर्ती से नाप लेते हैं तो उसमें आप कोई मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सिलाई के लिए हमें मार्जिन लेना होता है 2 इंच।
तो चेस्ट का निशान मैंने लगा लिया 8.5 इंच पर, और वेस्ट है हमारी, तो वेस्ट है हमारी 30 इंच, उसका फोर्थ पार्ट होगा 7.5 इंच और आधा इंच इसमें मैं प्लस करूँगी क्योंकि मुझे डार्ट डालनी है बैक और फ्रंट दोनों में। तो मैंने 8 इंच पे निशान लगा लिया वेस्ट का। हिप हमारी 36 इंच है, उसका फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच, तो 9 पर निशान लगा लिया है हमने हिप का, और नीचे भी हमने 9 इंच पर निशान लगाया है क्योंकि जितना हिप लेते हैं उतना ही हम नीचे लेते हैं। अब इन निशानों को हम इस तरह से स्केल से मिला लेंगे। तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप बॉडी से नाप ले रहे हो तो बस आपको एक एक इंच प्लस करना है। चेस्ट में 1 इंच प्लस, वेस्ट में हाफ और हिप में आपको 1 इंच प्लस करना है। तो देखिए अब हम लेंगे मार्जिन सिलाई के लिए, तो वो हम लेंगे 2 इंच का मार्जिन। तो मेरे थोड़ा आगे कम ही बचा है तो मैं पूरा ही ले लूँगी जितना भी मेरा आ रहा है। तो करीब मेरा 1.75 इंच के करीब मेरा बचा हुआ है कपड़ा, तो पूरा ले लिया है मैंने। अब चाक पे भी हम पतला फोल्ड करेंगे, इसकी ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत नहीं है हमें। अब जो निशान लगाए इनको भी हम इस तरह से मिला देंगे। तो slevless kurti में सबसे ज़रूरी होता है आपको आर्म होल की शेप देनी, वो आपको सही से देनी आनी चाहिए, वरना अगर आप ज़्यादा गहराई कर दोगे तो आपका साइड से यहाँ दिखाई देगा, जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो जो slevless kurti होती है उसमें हमारी जो गहराई होती है बहुत कम होती है। तो देखिए सबसे पहले हम बैक के लिए शेप देंगे, तो वो हमारी 1.5 इंच पे आएगी। देखिए ये बैक वाली शेप है हमारी, और ये आपको ध्यान से देखना है आपको कितनी गहराई देनी है। देखिए तो बैक की तो गहराई हम दे दी है, अब आप जब फ्रंट की गहराई दोगे तो करीब आपको आधा इंच की ही गहराई देनी है। देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही कम मैंने गहराई दी है। जितना हम नॉर्मल सूटों में गहराई देते हैं उतनी हमें गहराई नहीं देनी है, वरना हमारा साइड से ये दिखेगा। तो इसलिए सिर्फ आपको आधा इंच की ही गहराई देनी है बस फ्रंट पार्ट के लिए। अब आधा इंच ऊपर हमने शोल्डर डाउन कर लिया है। तो जिस तरह से बता रही हूँ मैं, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी कुर्ती बनेगी स्लीवलेस। तो मार्किंग हमारी हो चुकी है, अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो पहले जो बैक वाली शेप है उसके ऊपर हम कट करेंगे। ये देखिए ये हमने कटिंग कर ली है। अब यहाँ हम कट लगा देंगे, जो हमारा वेस्ट पॉइंट है और हमारा हिप पॉइंट है, यहाँ इस तरह से हम कट लगा देंगे। अब इसमें से हम बैक पार्ट निकाल लेंगे और अपने फ्रंट की गहराई करेंगे। तो गहराई भी हमने कर ली है। अब इसका हम नेक कट कर लेते हैं। तो मैं राउंड नेक बनाऊंगी, तो जो नेक की चौड़ाई मैं लूँगी 3.5 इंच लूँगी, और नेक की जो मैं लेंथ लूँगी वो लूँगी मैं 6 इंच। तो शेप आप कोई भी दे सकते हैं इसमें। एक चीज़ का ध्यान और रखना है आपको, अगर आप पीछे गला थोड़ा छोटा बना रहे हैं, बिल्कुल बंद बना रहे हैं, तो गला करीब आपको 6.5 से 7 इंच आपको लेना पड़ेगा, वरना वो सर में आने में प्रॉब्लम करेगा। अगर आप छोटा गला बना रहे हो 5.5 का या 6 का, तो बैक भी आपको उतना ही रखना होगा। तो देखिए फ्रंट नेक मैंने कट कर लिया है, बैक नेक भी मैं सेम इसी के साइज से कट करूँगी। तो जो आएगा हमारा नेक का कटिंग का पीस निकला था उसे ही रखकर मैं बैक का भी नेक कट कर लूँगी। तो मैंने बैक और फ्रंट का नेक बिल्कुल सेम ही रखा है।
देखिए फ्रंट और बैक दोनों नेक हमने कट कर लिए। अगर आपको स्लीवलेस कुर्ती की फिटिंग एकदम परफेक्ट चाहिए तो आपको इसमें प्लेट डालनी है बैक और फ्रंट दोनों में। तो मैं बैक और फ्रंट दोनों में ही इसमें डार्ट डालूंगी तो फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो ये इसमें जो साइज़ है, चेस्ट साइज़, वो 34 इंच है, तो उसके हिसाब से इसमें हम डार्ट डालेंगे 10 इंच पर। तो ऊपर से हम 10 इंच पर निशान लगाएंगे, यहाँ से गैप करेंगे हम 3.5 इंच का, और डार्ट की जो लेंथ लेंगे वो हम लेंगे करीब 7.5 या 8 इंच तक ले सकते हैं। तो मैं डार्ट की जो लेंथ लूँगी वो 7 इंच लूँगी, फिर इसका हाफ करेंगे 3.5 इंच। तो इस तरह से आपको डार्ट का निशान लगाना है। ये देखिए ये 3 पॉइंट हो गए हमारे। अब आधा इंच का गैप रखना है आपको, जो हमारे सेंटर वाला पॉइंट है वहाँ से दोनों तरफ, और इस तरह से आपको लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो एक साइड हमने मार्क कर लिया है, अब हमें दूसरी तरफ भी हमें निशान चाहिए। तो जो हमारे 3 पॉइंट थे उन तीनों पॉइंट को हम इस तरह से देखिए दूसरी तरफ निशान लगा लेंगे और पलट कर इन तीन निशानों को हम इस तरह से स्केल से सीधा कर लेंगे। और सेम यहाँ पर भी हमें सेम उसी तरह से मार्क करना है जैसे हमने फ्रंट में किया था। तो इस तरह से आपको डाट के निशान लगाने हैं। तो बैक में भी सेम आपको इसी तरह से निशान लगाने डाट के। बैक और फ्रंट दोनों में सेम तरह से ही डाट डलेगी, कोई अलग तरीका नहीं है। देखिए मैंने डाट डाल ली है फ्रंट में, अब बैक में भी सेम इसी तरह से हम अपने डाट का निशान लगा लेंगे। तो कटिंग हमने कर लिया, मैं आपको सिलना बताती हूँ। सबसे पहले इसका हम नेक रेडी करेंगे। तो नेक हम बनाएंगे बिना बुकरम वाला। तो इसके लिए देखिए मैंने कपड़ा जो बचा हुआ था उसको मैंने इस तरह से फोल्ड करके रख लिया है। बंद वाली साइड देखिए इस तरफ है मेरी साइड, और जो नेक की भी बंद वाली साइड है वो भी, दोनों के कपड़े की भी बंद वाली साइड और नेक की बंद वाली साइड दोनों साथ होनी चाहिए। और कपड़ा आपको इतना फोल्ड करना है ताकि आपको इस तरह से नेक रखने के बाद करीब आपका 2 से 2.5 इंच आपको एक्स्ट्रा बच जाए। अब इस तरह से रखने के बाद जो हमारी नेक की शेप है, जो मैंने नेक कट किया हुआ है, अब चौक से बिल्कुल निशान लगा देंगे उसी के बराबर हम। ये देखिए इस तरह से निशान लगा देना चौक से, जो हमारी नेक की शेप है बिल्कुल। अब इसको हटा देते हैं। अब इसके आगे आपको निशान लगाना है करीब 2 इंच पर। ये देखिए मैं दिखा देती हूँ नाप कर आपको। ये देखिए इस तरह से आपको 1.5 से 2 इंच आपको लेना है और अभी से हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से नेक की पट्टी कट करनी है। तो बैक के लिए भी सेम आपको यही तरीका अपनाना है। तो देखिए इस तरह से हमारी नेक की पट्टी कट हो जाएगी। ये हमारा बैक नेक है, इसके भी हम देखिए इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके नेक की पट्टी कट कर लेंगे। दोनों पट्टी हमने कट कर ली है। अब देखिए मैंने फ्रंट पार्ट लिया है कुर्ती का, इसके ऊपर जो हमने कुर्ती नेक की पट्टी कट की थी उसे इसके ऊपर हम सेट करेंगे, क्योंकि बिल्कुल हमने इसके बराबर काटी है तो बिल्कुल हमारी इक्वल आ रही है ये। इस पर हम पिन लगा लेंगे ताकि हमारा सिलाई करते वक्त हिले ना। अब पूरे नेक पर हमें सिलाई लगानी है आधा इंच गैप करते हुए। बहुत सिंपल है इस तरह से नेक बनाना।
और बहुत फिनिशिंग के साथ ये नेक बनता है। ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम लगा लेंगे कट। तो थोड़ी थोड़ी दूर पर आपको कट लगा लेनी है इस पर। अब देखिए जिस पट्टी को हम इस तरह से आगे तरफ करेंगे और इस पट्टी के ऊपर हमें टॉप सीम लगानी है, तभी हमारा नेक ये फोल्ड होगा बैक साइड को। तो सिलाई भी हमने लगा ली है। अब इसे हम फोल्ड नहीं करेंगे, अब इसमें हम डालेंगे डार्ट। देखिए इस तरह से उठाना है और जो भी हमने निशान लगाया उसी शेप में हमें सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से डार्ट डालनी है हमें बैक और फ्रंट दोनों में। तो देखिए फ्रंट का हमने नेक भी रेडी कर लिया और डार्ट भी डाल लिया। अब सेम इसी तरह से मैंने बैक का भी नेक रेडी कर लिया और डार्ट भी डाल लिया है। अब इसके हम शोल्डर अटैच करेंगे। बिल्कुल इस तरह से देखिए मिलाते हुए शोल्डर की सिलाई आपको मिलनी चाहिए। इस तरह से डबल सिलाई लगानी है आपको शोल्डर पे। ये देखिए अब इसको हम खोलेंगे, जो हमारे शोल्डर की सिलाई उसे हम बैक की तरफ करना है हमको। ये देखिए इस तरह से, और इसको हम फोल्ड करेंगे। इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर हम लगाएंगे बड़ी सिलाई। इसे हम तुरपाई के बाद निकाल देंगे बाद में। तो पूरे नेक को फोल्ड करते हुए इस पर हमें बड़ी सिलाई लगानी है। और बहुत ईजीली फोल्ड हो जाए क्योंकि हमने इसके ऊपर टॉप सीम लगाई थी। ये देखिए हमने पूरा नेक को फोल्ड कर लिया, नेक हमारा रेडी हो चुका है। अब इसका हम आर्म होल रेडी करेंगे तो उसके लिए हमें और एक पट्टी चाहिए। तो बचे हुए कपड़े से हम और एक पट्टी कट कर लेंगे इस तरह से। तो करीब 2-2 इंच की चौड़ाई की मैंने ये और एक पट्टी कट कर ली है। तो 4 पट्टियाँ मैंने कट की, एक आर्म होल के लिए 2 पट्टी कट की, क्योंकि कपड़ा हमारे पास कम था। अब देखिए जॉइंट किस तरह से करना है। एक साइड देखिए मैं तिरछी आ रही है और दूसरी पट्टी लेंगे, उसकी जो कोने वाली साइड है वो दूसरी तरफ आनी चाहिए। तो इस तरह से आपको अटैच करना है ये। तो दोनों पट्टी हम इस तरह से जॉइंट लगा के रेडी कर लेंगे। तो देखिए हमने पट्टी में जॉइंट लगा दिया। हमारी पट्टी देखिए इस तरह से लेंथ लंबी हो गई इसकी। अब इसे हम इस तरह से देखिए डबल करेंगे पट्टी को और कुर्ती के देखिए राइट साइड से हमें अटैच करनी है। इसे अब हम अपने आर्म होल पर इस तरह से रखकर और आधा इंच का गैप करते हुए इसे पूरे आर्म होल पर हम पट्टी को अटैच करेंगे। क्योंकि हमने ये और एक पट्टी कट की है तो इसमें हमारा झोल बिल्कुल नहीं आएगा। अगर आप सीधी पट्टी कट करोगे तो आपके में झोल आएगा। और देखिए शोल्डर के लिए मैंने 2 स्ट्रिप तैयार की है, उन्हें हम शोल्डर वाली सिलाई के ऊपर रखकर इस तरह से उनको भी साथ सिल देंगे। अब देखिए इस तरह से हम कट लगा लेंगे इसमें और इसके ऊपर भी हमें टॉप सीम लगानी है जिस तरह से हमने नेक पर लगाई थी। तो इस पूरे आर्म होल पर हम टॉप सीम लगा लेंगे, इससे हमारा ये अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगा बैक साइड को। तो देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम लगा लेंगे बड़ी सिलाई। तो दोनों आर्म होल इस तरह से हमें रेडी कर लेने हैं। तो देखिए दोनों आर्म होल हमने तैयार कर लिया। अब इसकी हम फिटिंग का मार्क कर लेंगे और इसकी फिटिंग करेंगे। तो देखिए मैंने फिटिंग का निशान लगा लिया है अपना। अब इसकी हम फिटिंग कर लेंगे।
देखिए इसकी फिटिंग भी हमने कर ली है,
कब जा रहे फिर अब करने?
ये देखिए। अब हमें इसके नीचे के चाक फोल्ड करने हैं।
तैयारी करनी पड़ेगी।
तो इस तरह से हम इसे पतला पतला ही फोल्ड करेंगे क्योंकि हमने मार्जिन कम ही लिया था।
कह रहे तेरा बहुत खतरनाक इंटरव्यू होएगा।
तो पहले हम चाक फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम नीचे से फोल्ड करेंगे इसे। तो आप चाहे तुरपाई वाला बना सकते हैं इसको, मैंने इसे बनाया सिलाई वाला। तो देखिए दोनों चाक हमने फोल्ड कर लिए, अब नीचे से भी इसे हम पतला पतला फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए हमने नीचे से फोल्ड कर लिया, चाक भी इसके फोल्ड कर लिया, हमारी कुर्ती बिल्कुल कंप्लीट है। तो देखिए कुर्ती बिल्कुल हमारी कंप्लीट हो चुकी है और पहनने के बाद भी इसका लुक आप देख सकते हो, बहुत अच्छी फिटिंग की कुर्ती बनी है हमारी।
पूरा इकोसिस्टम बना रखा है शीशे के उसके अंदर ग्लोब के अंदर पूरा ऑप्शन ला रखा है। अंदर अंदर पेड़ है।
तो देखिए मैंने पूरी कोशिश करी है आपको एक एक चीज़ अच्छे से बताने की, और फिर भी कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती है तो कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
वीडियो।